Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं yogesh फिर से आपका अपने इस डिस्कशन प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है NYA Academy पर आपका स्वागत करता हूं। तो हम लोग पिछली वीडियो में स्पीड के बारे में पढ़ा था कि स्पीड के कितने टाइप्स होते हैं, एवरेज स्पीड में कौन-कौन से केसेस होते हैं, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा था। अब हम लोग उसी के क्रम में थोड़ा सा आगे और बढ़ जाते हैं। तो आज जो टॉपिक हम ले रहे हैं ज़्यादा कोई कठिन नहीं है, स्पीड, डिस्टेंस, velocity, वही जो आप लोग पढ़ रखे हो, बस उसी को हमको आपको रिवीजन करवाना है। तो भैया आज जो हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे जिस टॉपिक का, स्पीड तो हम लोग कर चुके थे, अब है velocity. Velocity, ठीक है। अब velocity होता क्या है ये देख लेते हैं। Velocity होती क्या है ये देख लेते हैं। तो velocity भैया फॉर्मूला आपको पता है कि velocity equal to displacement upon time, ठीक है। स्पीड में डिस्टेंस लेते थे, velocity में डिस्प्लेसमेंट लेंगे, बस इतना ही अंतर है। इसकी यूनिट की बात करते हैं तो इसकी तो मीटर होगी, इसकी सेकंड होगी। यूनिट में कोई चेंज नहीं होगा, बस डिस्टेंस क्या होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है, इसलिए जो डिस, जो स्पीड होती है वो भी आपका स्केलर क्वांटिटी हो जाती है। और जो डिस्प्लेसमेंट है ये आपका वेक्टर क्वांटिटी होती है क्योंकि इसकी डायरेक्शन होती है। तो उसके साथ जब ये वेक्टर क्वांटिटी है तो ये भी एक वेक्टर क्वांटिटी हो जाएगी। ये तो सिंपल सी बात है। जो डिस्प्लेसमेंट है, जो डिस्प्लेसमेंट है ये मे बी पॉजिटिव और नेगेटिव और जीरो, ये तीनों में से किसी भी टाइप का हो सकता है, या तो पॉजिटिव या नेगेटिव या जीरो। बिल्कुल उसी तरीके से velocity भी भैया जो है, velocity जो आपकी है वो मे बी पॉजिटिव और नेगेटिव और जीरो, ठीक। तो ये या तो पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव हो सकती है, जीरो हो सकती है। जैसा डिस्प्लेसमेंट का साइन वैसा ही velocity का साइन, ठीक। चलो अब हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ चलते हैं। जैसे स्पीड के मैंने पार्ट किए थे वैसे बिल्कुल velocity के भी पार्ट हैं, लेकिन उसके पार्ट थोड़े बड़े थे, इसके पार्ट छोटे छोटे हैं। आगे बढ़ते हैं। Velocity में ही पहला हम लेके चलते हैं uniform velocity, जैसे उसमें तक लेके चलते हैं यूनिफॉर्म स्पीड, इसमें क्या लेंगे सबसे पहले uniform स्पीड, uniform velocity, ठीक है। वहां पर डिस्टेंस बोला था कि covers equal distance in equal interval of time, तो यहां पे क्या बोल देंगे, covers equal displacement in equal interval of time, बस। तो यहां पे क्या हो जाएगा, covers equal displacement, equal displacement in equal interval of time, ठीक है, कुछ चेंज नहीं है। जहां जहां डिस्टेंस उसमें बोला था वहां वहां डिस्प्लेसमेंट बोल देना है, सब इसके डेफिनेशन बन जाएंगी, ठीक है। अब अगर हम non uniform की बात करते हैं, non uniform velocity की, तो क्या हो जाएगा, covers unequal displacement, covers unequal displacement, covers unequal displacement in equal interval of time, interval of time, ठीक, सिंपल से है। जब इक्वल डिस्प्लेसमेंट इक्वल टाइम में कवर करे, इसे मैंने एक घंटे का टाइम दिया और अगर एक घंटे में वो एक एक किलोमीटर का डिस्प्लेसमेंट चल रहा है तो आपका ये यूनिफॉर्म हो गया। और मान लीजिए एक ही घंटे का टाइम इंटरवल है, पहले घंटे में एक किलोमीटर, दूसरे में दो किलोमीटर, तीसरे में चार किलोमीटर, इस तरीके से है, तो हो जाएगा non uniform velocity, ठीक। तीसरा भैया जैसे उसमें था एवरेज, तो वैसे ही इसमें भी है average velocity, average velocity. तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, बिल्कुल भैया डिट्टो वैसे ही है कि average velocity is equal to total displacement upon total time, ठीक है, बिल्कुल सिंपल सी बात। जैसे इसको और अच्छे से एग्जाम्पल समझ सकते हैं, जैसे मान लिया बॉडी यहाँ से चल रही है, बॉडी यहाँ से चलती है सबसे पहले यहाँ तक, यानी कि x1 distance travel करती है t1 समय में, ठीक है, x1 distance travel करती है t1 समय में, और फिर वो आगे बढ़ जाती है, रुकी थोड़ी ना, फिर वो आगे बढ़ गई कहाँ तक, यहाँ तक आ गई। तो वो x2 यहाँ से x2 distance travel कर लगे कितने समय में, t2 समय में। पहले वो पॉइंट पर यानी कि यहाँ से A से B तक x1 distance को t1 समय में कवर करती है और फिर x2 distance को t2 समय में कवर करती है। तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, इतने में से इतना माइनस कर दें तो डिस्प्लेसमेंट हो गया भैया x2 minus x1, x2 minus x1 ये निकल आया। अब इतना जो गैप है कितने समय में कवर हुआ, t2 minus t1 हो जाएगा। यही आपका average velocity का फार्मूला बन जाता है। सामने सीधी सी बात यहां से, ठीक। अब अगर हम लास्ट पॉइंट की बात करते हैं, instantaneous velocity, instant instantaneous instantaneous velocity की बात करते हैं, तो जैसे स्पीड की मैंने कहा था कि पर्टिकुलर हर एक इंस्टेंट पर कितनी स्पीड है आपकी, पर्टिकुलर हर एक इंस्टेंट पे छोटे छोटे टाइम पे आपकी स्पीड कितनी है, तो वो कहलाता था इंस्टेंटेनियस स्पीड। बिल्कुल डिटो यहां पर वही होगा कि आपके छोटे से छोटे टाइम पर, छोटे से छोटे इंस्टेंट पर आपकी velocity कितनी है, तो वो कहलाता है instantaneous velocity at any instant. बस आपको ये ध्यान रखना है, at any instant, at any instant the velocity of a body is known as instantaneous velocity. ठीक, तो भैया velocity के <coughs> चार पार्ट आपके पास आ गए। देखा कि स्पीड से बहुत छोटे छोटे हैं और डिट्टो स्पीड है, खाली चेंज कहाँ पे, जहां डिस्टेंस मैंने उसमें बोला था स्पीड वाली में, वहां टोटल मैंने डिस्प्लेसमेंट बोल दिया, पूरा का पूरा निकल के आ गया। ठीक, तो ये हो गया भैया velocity के बारे में। <coughs> अब हम लोग आगे थोड़ा बढ़ चलते हैं। कुछ कठिन है भैया, अगर मैंने कहा कि आप हमारे साथ हर एक वीडियो को आप देख रहे हो मेरी, तो आपको भैया कोई कंफ्यूजन physics में नहीं क्रिएट होगा, ये मेरी गारंटी है। अगर आप इसको इरेगुलर तरीके से देखते हो तब मैं इसकी गारंटी नहीं ले सकता, लेकिन अगर रेगुलर तरीके से मेरे वीडियो आप देख रहे हो तो कंफ्यूजन नहीं क्रिएट होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। कभी कभी बॉडी पूछ लेते हैं uniform motion and non uniform motion. Uniform motion and non uniform motion, ठीक है। कुछ नई डेफिनेशन नहीं भैया होगी। आप तो कहोगे सर ये तुमको पता है, बिल्कुल पता है भैया, आप सबको पता है, लेकिन फिर भी मेरा काम है स्मॉल से लेकर के आपको हाईएस्ट पॉइंट तक लेके जाना, तो मैं नहीं चाहता बीच में कहीं पर भी आपको इतना सा कंफ्यूजन भी हो, ठीक है। तो यहाँ पर uniform and non uniform motion क्या होगा, देखो जब बॉडी इक्वल डिस्टेंस कवर करे in equal interval of time, body covers equal distance in equal time interval, then the motion of body, motion of body is known as, क्या नोन होगा, uniform motion, uniform motion. Okay, कुछ मैंने नहीं नहीं लिखा, नया नहीं लिखा, जो यूनिफॉर्म स्पीड का था, equal distance cover in equal interval of time, बिल्कुल डिटो मैंने वही लिखा है, उसी को बोलते हैं भाई uniform motion, ठीक है। Equal distances cover in equal interval of time, then this is known as uniform motion, ठीक है। और अगर हम non uniform की बात करें तो क्या होगा, unequal distances covers in equal interval of time, equal interval of time, ठीक है। डिटो वही है, कोई डिफरेंस नहीं है। कहीं कहीं आपको इसकी डेफिनेशन नहीं मिलेगी कि velocity या बॉडी may be increase, may be constant, may be decrease. अब भैया किसी की सिंपल सी बात है, अगर स्पीड या velocity इंक्रीज होती है तो डिस्टेंस ज़्यादा ज़्यादा कवर करोगे, कांस्टेंट रहती है तो डिस्टेंस फिक्स कवर करोगे, अगर डिक्रीज हो जाएगी तो डिस्टेंस कवर करो, कम कवर करोगे। घुमा फिरा के यही चीज़ बोली जाती है, बस कहने का तरीका अलग हो जाता है। आप चाहे स्पीड के टर्म में बात कह दो तब भी यही कहोगे, हमने डायरेक्ट डिस्टेंस के टर्म में बात कह दी, घुमा फिरा के कुछ भी कहोगे आओगे यहीं पर, ठीक है, चाहे डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली, ठीक है। physics में होता क्या है कि कभी-कभी लोग डायरेक्टली बात ना करके इनडायरेक्टली बात करते हैं, तो कहते हैं अरे यार ये तो बड़ा विद्वान है, लेकिन ये नहीं जानते कि वो कहीं वही बात रहा है, ठीक है। जैसे डॉक्टर के पास हम लोग जाते हैं तो वो अपनी डॉक्टरी लैंग्वेज में अपनी दुनिया भर बता बता बात बता देगा, कहते अरे यार बहुत पढ़ा लिखा डॉक्टर है। और अगर हम लोग किसी छोटे आदमी से या जो कम गांव में जो डॉक्टर्स होते हैं, पढ़े लिखे कम है लेकिन एक्सपीरियंस पर्सन ज़्यादा होते हैं, उनसे पूछे तो वही बात बोलेंगे एक लाइन में, और डॉक्टर बीस लाइन में बोलते हैं। तो हम उसको ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, गांव वाले को कम प्रेफरेंस देते हैं, क्योंकि यार यार एक लाइन में क्या हो गया, ठीक है, लेकिन दोनों एक ही चीज़ बताते हैं। वैसे यहीं पर है, यहाँ पर चाहे कुछ भी कहोगे, घुमा फिराओगे, आग आओगे यहीं पर ही। तो ये हो गया सिंपल से डिस्टेंस डेफिनेशन है uniform motion है non uniform motion की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मैंने कहा ना आज का वीडियो बहुत ही सिंपल जाएगा, बहुत ही सिंपल, लेकिन वीडियो के लास्ट में आपको एक numerical बड़ा धांसू मिलेगा जो आपका एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में, चाहे आपके कंपटीशन में पूछा जरूर जाता है, ठीक। चलो अब आगे है Acceleration. Acceleration सबको पता भैया, Acceleration क्या होता है? Change in velocity upon time, ठीक है, वही वही है। Acceleration क्या हो गया? Change in velocity upon time, ये हो गया हमारा Acceleration ए, ठीक है। इसको हम लोग कभी कभी ऐसा भी लिख देते हैं a is equal to V two minus V one upon T. ये हो गया acceleration, change in velocity upon time. चाहे इसको टाइम लिख दो, चाहे टोटल टाइम लिख दो, चाहे टाइम इंटरवल लिख दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने कहा ना टोटल टाइम लिखो, चाहे टाइम लिखो, चाहे टाइम इंटरवल लिख दो। टाइम इंटरवल कैसे, देखो जरा, जैसे आपने कहा सर बॉडी यहां से चली v1 velocity से t1 time में, और फिर आगे बढ़ी v2 velocity से t2 time में, यहां तक पहुंचा। मतलब इस A से B तक वो v1 velocity से गया t1 time में, और A से C तक v2 velocity से t2 time में। तो अब चेंज इन velocity क्या होगा, v2 minus v one. तो यहां पर लिख सकते हैं v2 minus v one change in velocity time interval t2 minus t one. चाहे ऐसे लिखो चाहे ऐसे लिखो, बात एक ही रहता है, ठीक है। इसकी जो भैया यूनिट होती है वो velocity की तो मीटर पर सेकेंड हो जाती है, अपान सेकेंड और है तो इसकी यूनिट हो गई मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है।
अब इसके पार्ट्स भी देख लेते हैं, ठीक है, इसके पार्ट हम देख लेते हैं। इसके पार्ट भी बिल्कुल डिट्टो velocity स्पीड की तरीके से हैं। कौन कौन से देखते हैं, कुछ ज्यादा चेंज नहीं आएगा। जैसे पहले उसमें क्या था, यूनिफॉर्म स्पीड या uniform velocity, तो उसमें क्या हो जाएगा, uniform Acceleration. तो पहला इसकी हेडिंग डाल लेते हैं uniform Acceleration, uniform Acceleration. ठीक, क्या होगा, जब बॉडी इक्वल टाइम इंटरवल में उसकी velocity में चेंज हो, वो इक्वल हो, equal change in velocity in equal time interval. तो यहां क्या लिख सकते हैं, equal change in velocity, equal change in velocity in equal time interval, in equal interval of time, of time. ठीक है, जैसे मैंने क्या कहा था, equal distance cover in equal time interval, equal displacement cover in equal time interval. तो इसमें क्या कहते हैं, equal change in velocity in equal time interval of time. ठीक है, क्योंकि फॉर्मूले में चेंज इन velocity था, तो यानी कि जब बराबर बराबर समय में velocity में जो चेंज है वो बराबर बराबर होगा तो वो क्या कहलाएगा, uniform Acceleration. ठीक, अगर हम non uniform की बात करें, अगर हम non uniform Acceleration की बात करें तो क्या होगा, बिल्कुल सही है, इक्वल की जगह क्या लिख देंगे, अनइक्वल लिख देंगे, बाकी डिटो वही रहेगा। तो क्या लिख देंगे, unequal change in velocity in equal interval of time, interval of time. ठीक है, इसमें इक्वल velocity में चेंज इक्वल हो, यहां पे क्या है, अनइक्वल चेंज हो, velocity में चेंज अनइक्वल हो, तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा non uniform acceleration, non uniform acceleration. ठीक है, उसके बाद एवरेज, तो भाई एवरेज का तो अब नंबर आता है, uniform non uniform, अब आएगा नंबर एवरेज का, तो ये हो जाएगा भैया average Acceleration. क्या हो जाएगा भैया, ये हो जाएगा average Acceleration.
इसको क्या बोलेंगे? बिल्कुल सही है, नेट या total change in velocity upon total time. तो Acceleration क्या हो जाएगा? Average acceleration total change in velocity upon total time. Total time भी लिख सकते हो, टोटल टाइम इंटरवल भी लिख सकते हो, जैसा भी आपका मन का है, ठीक है। तो एवरेज एक्सेस के फुल फॉर्म में नहीं लिख, फुल फॉर्म लिख दे भैया, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे आप लोग। Average acceleration is equal to क्या हो जाएगा? Total change in velocity upon total time. बस, कोई कठिन नहीं है भैया, सब एक ही जैसे चल रहे हैं। उसके बाद आता है instantaneous Acceleration. तो instantaneous Acceleration क्या होगा? एट एनी इंस्टेंट, बस यही ध्यान रखना है, एट एनी इंस्टेंट। जैसे मैंने स्पीड में क्या बोला था, at any instant the speed of a body is known as instantaneous speed. Velocity में क्या बताया, at any instant the velocity of a body is known as instantaneous velocity. और वैसे यहां पे क्या बोलेंगे, at any instant the acceleration of a body is known as instantaneous acceleration. किसी भी छोटे छोटे टाइम पर उस बॉडी में कितना Acceleration है वो क्या कहलाता है, instantaneous Acceleration कहलाता है, ठीक है। यहां पर आपने दो टाइप नाम और सुने होंगे उनके, पॉजिटिव Acceleration, पॉजिटिव Acceleration इसको हम लोग बोलते हैं स्पीड अप। मतलब जब बॉडी की स्पीड कंटिन्यू बढ़ रही हो, जैसे जब बस स्टेशन से बस चलती है तो इसकी स्पीड काफी बढ़ती, धीरे धीरे बढ़ती चली जाती है, तो वो क्या कहलाता है, पॉजिटिव Acceleration. या सिंपली सा समझते हो, जब आप बाइक स्टार्ट करते हो, स्टार्ट किया, पूरा मुट्ठा खींच दिए, तो आपकी जो बाइक है क्या होती है, फर्श से सीट पकड़ती है और स्पीड बढ़ती चली जाती है, तो वो कहलाता है पॉजिटिव Acceleration स्पीड अप, ठीक है। दूसरा है आपका निगेटिव Acceleration. नेगेटिव Acceleration इसको हम लोग दूसरे नाम से भी जानते हैं, रिटार्डेशन के नाम से भी जानते हैं, या इसको दूसरे नाम से मैं डी Acceleration, डी Acceleration के नाम से भी जानते हैं।
ये तीन नाम है, निगेटिव Acceleration, रिटार्डेशन या डिसेलरेशन। इन तीनों का मतलब होता है कि आपका स्पीड डाउन, स्पीड डाउन, तीनों का मतलब है भैया स्पीड डाउन। ठीक है, जैसे जब आपकी स्पीड अच्छी खासी हो जाती है फिर क्या करते हो, अगर गाड़ी रोकनी है तो आपको ब्रेक लगानी पड़ती है। ब्रेक लगाने में क्या होता है, आपकी स्पीड या velocity धीरे धीरे कम होती है, उसको बोलते हैं निगेटिव Acceleration या स्पीड डाउन या रिटार्डेशन या डिसेलरेशन। ठीक, तो velocity हो गया, uniform हो गया, Acceleration हो गया और दुनिया भर के पार्ट भी पढ़ लिए। अब हम लोग एक लास्ट का इंपॉर्टेंट numerical डिस्कस कर लेते हैं और उसके बाद भैया हम लोग इस वीडियो को वाइंड अप करेंगे। तो वो इंपॉर्टेंट numerical कौन सा है, क्योंकि मैंने शुरू में बताया था इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करेंगे तो आप सोच रहे हो अरे कब बताएंगे सर, कब बताएंगे। देखते हैं जो हम लोग फॉर्मूला पढ़े हैं, speed is equal to distance upon time. ये भैया फॉर्मूला आपको तब हेल्प करता है जब डिस्टेंस आपको एक numerical वैल्यू में दी हो, 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर। अगर कुछ इस तरीके से दे दी जाए, अगर आपको डिस्टेंस एक numerical वैल्यू में गिवन है तब हम लोग इस फॉर्मूले का यूज करते हैं। अगर कुछ आपको इस तरीके से दे दी जाए कि x is equal to two t square plus three t plus six, ये है position of a body, position of a body, find speed at t is equal to 2 second. अगर इस तरीके से numerical आ जाता है तब भैया वहां पर ये फॉर्मूला यूज नहीं करता, यूज हो ही नहीं सकता। तो अगर आपको एक numerical वैल्यू ना दे करके एक इक्वेशन दे दीजिए पोजीशन की, तब हम क्या करेंगे, तो ध्यान रखिएगा वहां पर जब हम पोजीशन को with respect to time differentiate कर देते हैं तो ये मिलता है आपको velocity या स्पीड, इसको हम बोलेंगे स्पीड। ठीक है, जब हम पोजीशन को with respect to time differentiate कर देंगे तो मिलता है ये स्पीड या velocity भी हम लोग कभी-कभी बोल देते हैं। जब हम स्पीड या velocity को with respect to time differentiate करते हैं तो मिलता है Acceleration. तो ध्यान रखना है, कि जब हम पोजीशन को with respect to time differentiate करते हैं तो मिलता है हमको velocity, जब हम velocity को with respect to time differentiate करते हैं तो मिलता है आपका Acceleration. ये दो चीजें आपको माइंड में रखनी है। ये मैंने क्यों बता दिया, क्योंकि जो नेक्स्ट वीडियो होगा मेरा वो है इक्वेशन ऑफ motion का डेरिवेशन, उसमें ये चीजें बहुत आपकी हेल्प करेंगी। ठीक है, तो यहाँ पर हमको क्या करना है, इनका डिफरेंशिएशन करते हैं। डिफरेंशिएशन आप करने के लिए बस आपको एक फॉर्मूला याद रखना रहेगा कि d upon d x, x की पावर n। अब देखो जरा, जिसको जो लोग ये लोग जानते हैं वो तो ठीक है, जो नहीं जानते वो समझ लीजिए। इसको हम थोड़ा स्टेप बाय स्टेप लिखते हैं। यहाँ पर x की पावर n का आपको डिफरेंशिएशन करना है, इस क्वांटिटी का डिफरेंशिएशन करना है। जिसके रिस्पेक्ट में किया जाता है वो नीचे लिखा होता है, एक d यहाँ लिखा होता है, एक d यहाँ लिखा होता है। ठीक है, d बाई डी ये तो डिफरेंशिएशन का एक सिंबल हो गया। जो ये क्वांटिटी लिखी हुई है, ये क्वांटिटी बताती है कि ऊपर वाली ये जो क्वांटिटी लिखी है इसका किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन होना है। तो यहां से हमको पता लग गया कि इस क्वांटिटी का डिफरेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में होना है, x के रिस्पेक्ट में होना है। ठीक है, जब दोनों सेम होते हैं तभी डिफरेंशिएशन होगा, अदरवाइज फिर रूल दूसरे हो जाते हैं। ठीक, देखो तो इसका हो जाएगा n x की पावर n माइनस वन। ये आपको याद रखना है, ये चीज आपको याद रखना है, ये आगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में इसको हेल्प करेगा। ठीक है, तो इसको कहते हैं डिफरेंशिएशन। नीचे जो x लिखा होता है उसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करते हैं, और ये है आपका x के पावर, इसका हमको करना है तो फॉर्मूला क्या है, n x की पावर n माइनस वन। इसका थोड़ा यूज देख लेते हैं। जैसे मैं कह दूं एक्स स्क्वायर का करिए, तो यहाँ पर तुरंत d पॉइंट डी एक्स लिख दिया तो हो जाएगा टू एक्स। देखो n, n पहले आ जाएगा तो टू आ जाएगा, x की power n minus one, two minus one, यहाँ पे लिख दें टू माइनस वन तो वन हो जाएगा, तो यह आ जाएगा टू एक्स। ठीक, बिल्कुल डिटो। अब जैसे कोई कह दे x का करना है भैया, कोई दिक्कत नहीं है, d अपान डी एक्स ऐसे काट नहीं देना है, तो यहाँ पर कितने x की पावर वन है तो ये हो जाएगा वन एक्स की पावर वन माइनस वन, तो ये जीरो हो गया, तो x की पावर जीरो वन होता है, तो ये हो जाएगा आपका वन। ठीक, अब देखो जरा यहाँ पे आते हैं, हमको स्पीड फाइंड करनी है या velocity फाइंड करनी है, ऐसे लिख लेते हैं, या velocity फाइंड करनी है, जो भी आप लिखना चाहो। तो हम क्या करेंगे, उसको with respect to time differentiate करेंगे, d x by d t. इधर देखो जरा, जब हम with respect to time differentiate करेंगे तो टी स्क्वायर का करेंगे तो टू टी आ जाएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर का टू एक्स होता है, तो टी स्क्वायर का टू टी हो जाएगा प्लस थ्री, क्योंकि कांस्टेंट का तो होता ही नहीं, तो कांस्टेंट बाहर निकाल देते हैं। टी एक्स का वन हो गया तो ये हो जाएगा वन प्लस इसके साथ तो कुछ है ही नहीं, तो ये हो जाएगा जीरो। ठीक, जिसके साथ, जैसे मान लो यहाँ पर टी नहीं है तो वो हो जाएगा जीरो, जिसके साथ है उसके अकॉर्डिंग कर देंगे डिफ्रेंशिएशन। तो यहाँ पर भैया मेरा जो वैल्यू आ गई फोर टी प्लस थ्री, ये आ गई मेरी velocity या स्पीड। लेकिन अभी ये आंसर नहीं है, क्यों पूछ रहा है at t is equal to two second. अब यहाँ पर क्या रख देना है, put t is equal to two second यहाँ पुट कर देना है। अब वैल्यू कितनी आएगी, four into two plus three, तो आठ और तीन ग्यारह, ये आ गया। अब जो भी यहाँ पे यूनिट दी होगी यहाँ पे हो जाएगी यूनिट, जो भी यूनिट होगी वो मेरा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, तो भैया इस तरीके से क्वेश्चन आपके आते हैं कि कभी-कभी ये फॉर्मूला ना लगा करके आपको ये वाले फॉर्मूले यूज करवा देगा। अभी जैसे हम कह देते हैं Acceleration फाइंड करो, तो हमको इसको फिर से with respect to time differentiate करना पड़ता। तो अगर हम कर दे तो देखो जरा क्या आ जाता है यहाँ पर, इसको dv upon D T करना पड़ता और फिर क्या आ जाता, फोर इंटू टी का तो वन हो जाता प्लस थ्री के साथ टी तो है ही नहीं, तो ये हो जाता जीरो, तो आंसर आ जाता फोर। ठीक, अब ये कह जाता t is equal to second पे, क्योंकि इसके साथ तो टी है ही नहीं, तो हम टू रखेंगे ही नहीं, तो सीधे सीधे मेरा फोर आंसर आ जाता। ठीक, तो यहाँ पर हो सकता है आपको डिफ्रेंसिएशन आप पढ़े हो, पढ़े हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो हो सकता है आपको थोड़ा सा कठिन लगेगा कि आखिर ये है क्या। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि हम जो ऊपर क्वांटिटी लिखी x की पावर n, x का करना है x के रिस्पेक्ट में, तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना होता है। ज़्यादातर आपको इसी से काम चल जाएगा। ठीक है, अगर आपको पता है तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ठीक, तो इस numerical के साथ ही भैया हम लोग आज के इस वीडियो को वाइंड अप करते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपके लिए धांसू वीडियो होगी, जिसमें हम लोग कैलकुलस मेथड से इक्वेशन ऑफ motion का डेरिवेशन करेंगे। कैलकुलस मेथड से भी करेंगे और ग्राफिकल मेथड से भी करेंगे। ठीक है, तो तब मिलते हैं भैया नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग इसको रिवाइज करिए, जितना भी हम पीछे से करते जा रहे हैं रिवीजन मस्ट है, रिवीजन करते रहिए। जहाँ पे डाउट हो तुरंत पूछ लीजिए।
इसी के साथ ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.